नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो जैसा कि हम बात किए थे कि एक करेंट अफेयर का सेशन हम लोग करेंगे और ये रिवीजन पर्पस से हम लोग करेंट अफेयर करेंगे। तो आप जहाँ से भी जो मैगजीन पढ़ रहे हैं वो मैगजीन आप पढ़ सकते हैं और ये आपके रिवीजन के लिए एक बेस्ट जो है सीरीज रहने वाला है। तो ये मंथली हम लोग देखने वाले हैं करेंट अफेयर। और आप सभी को पता है, आप कोई भी एग्जाम लिख रहे हैं, जैसे अभी हाल फिलहाल मान लीजिए UPPCS का एग्जाम होने वाला है, UPPCS हो गया आपका, अभी RO/ARO की बात कर लें, ठीक है, या आगामी जो भी एग्जाम होने वाला है उससे अगर देखेंगे तो 12 से यदि 15 महीने का करेंट अफेयर आप रेडी कर लेते हैं तो आपके लिए सबसे जो है अच्छा होता है, यानी आप जो है बहुत बेहतर हालत में अपने आप को जो है महसूस करेंगे। तो अप्रॉक्स मान के चले तो 12 महीने का करेंट अफेयर आपको पढ़ना ही चाहिए। और इसमें भी प्रायोरिटी बेस पे बात करें तो लास्ट जो है आपका 6 महीने का, लास्ट 6 महीने का करेंट अफेयर, इसका वेटेज जो है एग्जाम में आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। चाहे कोई एग्जाम आप देख लें, एक जो है संपूर्ण एनालिसिस आप यदि करते हैं तो आप यही रिजल्ट पाएंगे। तो लास्ट 6 महीने से लगभग जो है 60 से 70% प्रश्न आपको बनाए जाते हैं। और इसमें भी अगर ध्यान देंगे तो लास्ट जो है 3 महीने, लास्ट 3 महीने से ज़्यादातर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो ये एक जो है पैटर्न रहा है अभी तक एग्जामों का। तो जैसा मैं एक बात किया था कि करेंट अफेयर का हम लोग रिवीजन करेंगे और करेंट अफेयर का रिवीजन हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से करेंगे और एक महीने का करेंट अफेयर जो है एक वीडियो में कवर किया जाएगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आप अभी आपका RO/ARO का एग्जाम है फरवरी में, तो आपको जो है दिसंबर तक का करेंट अफेयर रेडी रहना चाहिए। दिसंबर हो गया आपका, नवंबर हो गया, अक्टूबर, ऐसे डाउनवर्ड ऑर्डर में आप पढ़ें। और यदि बात करें तो ये लास्ट 3 महीना जो है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये सबसे ज़्यादा खास रहने वाला है आपके लिए, ठीक है। स्पेशली RO/ARO को लेकर बात करते हैं। जैसे मान लीजिए कि UPPCS का जो डेट निकल के आ रहा है 17 मार्च, उसको लेके बात करेंगे तो आपको जनवरी तक का करेंट अफेयर जो है रेडी रहना चाहिए। और उसके लिए भी ये जो है मंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो सीरीज रहने वाला है, चाहे आप UPPCS का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप जो है RO/ARO का प्रिपरेशन कर रहे हैं, या कोई अनदर स्टेट पीसीएस हो गया, इसके अलावा कोई भी एग्जाम जहां करेंट अफेयर पूछा जाता है उसके लिए काफ़ी जो है शानदार रहने वाला है। बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों का एक कलेक्शन है। और जैसा मैं आपको बताया था कि जो भी मार्केट में बेहतर अवेलेबिलिटी होगा हम आपके सामने लेके आएंगे। तो वैसे में ये जो है आपका, अ, फिजिक्स वाला जो UPPCS वाला है और ओनली आईएएस, जो ओनली आईएएस अभी जो है मर्ज है फिजिक्स वाले के अंडर में ही काम कर रहे हैं, तो उन्हीं लोग का एक प्रयास है। और एक मैगजीन निकलता है, मंथली मैगजीन, आप चाहे तो मार्केट में अवेलेबल भी है, आप चाहे तो ले वगैरह सकते हैं मैगजीन को। तो उसी का मंथली मैगजीन का एक करेंट अफेयर है, ठीक है, मार्केट में अवेलेबल है, मैं बता दूं ओनली I S जो है फिजिक्स वाला करके, तो आप जाके चाहे तो ले सकते हैं। और बाकी आप जो मंथली मैगजीन पढ़ रहे हैं वो पढ़ सकते हैं। और ये आपके टेस्ट के लिए है, तो आप एक टेस्ट कर सकते हैं कि जैसे आप करेंट अफेयर पढ़े हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि नवंबर महीने का करेंट अफेयर तो सारा लोग पढ़ ही लिए होंगे। तो हम लोग डाउनवर्ड ऑर्डर में चलेंगे ताकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर, तो ऐसे हम लोग चलेंगे। तो आज हम लोग देखेंगे नवंबर महीने का करेंट अफेयर, यानी नवंबर 2023, ठीक है। तो नवंबर 2023 के एमसीक्यू देखेंगे और बेहतरीन जो है 100 एमसीक्यू हम लोग देखने वाले हैं। तो एक एक करके अपना आप टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, और प्रश्नों को अटेम्प्ट करके और देख सकते हैं कि आपका करेंट अफेयर जो है कितना प्रिपेयर है, यदि मान लीजिए आज एग्जाम हो जाता तो। अच्छा, इसके अलावा पैरेलली जो है आपको टेस्ट सीरीज जैसा है वो मिलते रहेगा। तो आपको मॉर्निंग में, ठीक है, मॉर्निंग में आपको एक करेंट अफेयर और करेंट अफेयर के पैरेलली में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा जो आपके एग्जाम से रिलेटेड होगा वो हम करेंगे मॉर्निंग में। और इवनिंग में जो है आपको या नाइट में आप देखेंगे तो टेस्ट सीरीज हम लोग देखने वाले हैं। और इसके अलावा मैं बताया था कि एक टेस्ट सीरीज और आपको मैं प्रोवाइड करूंगा TELEGRAM ग्रुप में, जो मिड डे में आपको जो है लगभग आफ्टरनून में मिलेगा आपको। वो टेस्ट सीरीज जो है आप अटेम्प्ट करेंगे और उसके बाद आंसर की भी उसका दे दिया जाएगा, आप मिला के आप देख सकते हैं कि आप जो है देखिए रियल टाइम में प्रैक्टिस भी बहुत ज़रूरी है। ये जो टेस्ट सीरीज हम लोग कर रहे हैं ये भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन एक रियल टाइम में प्रैक्टिस भी ज़रूरी है। वैसे में एक जो है टेस्ट सीरीज आपको दिया जाएगा। चलिए, तो जिनके पास ओ एम आर सीट होगा ओ एम आर सीट ले लेंगे, और जिनके पास ओ एम आर सीट नहीं है वो एक से लेके सौ तक नंबरिंग कर लेंगे और एक एक प्रश्न को हमारे साथ पैरेलल में अटेम्प्ट करेंगे। देखिए, प्रश्न आपसे यदि मान लीजिए हल नहीं हो पा रहा है, इसका मतलब जो भी आप मैगजीन सोर्सेज वगैरह फॉलो कर रहे हैं वो आपके लिए उपयुक्त नहीं है। अगर मान लीजिए आप साठ से सत्तर प्रतिशत तक हल करने में सक्षम होते हैं तो समझिए कि आप जो भी कंटेंट फॉलो कर रहे हैं करेंट अफेयर के लिए वो आपके लिए सफिशिएंट है, नहीं तो आपको उसमें कुछ एडअप करना पड़ेगा। अब देखिए, मार्केट में ऐसा कोई मैगजीन नहीं है कि मैं आपको बता दूं कि वहाँ से आप हंड्रेड परसेंट जो है करेंट अफेयर प्रिपेयर कर लेंगे। तो आपको पैरेलली कम से कम एक दो मैगजीन को, एक मंथली मैगजीन और एक ईयरली मैगजीन, साथ ही साथ जो है आप प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे तो आपका करेंट अफेयर का अच्छा प्रिपरेशन हो जाएगा। और ये आपके किसी भी एग्जाम में, अभी आर ओ आर ओ में देखेंगे तो बहुत सारा मैक्सिमम वेटेज है इसका, बीस से बाईस प्रश्नों का वेटेज है, तो वहाँ भी आपके एग्जाम में जो है निकालने में इसका काफ़ी अहम रोल रहने वाला है। या कोई अन्य एग्जाम देखेंगे, ये जो करेंट अफेयर आपका होता है ये नए पुराने लोगों में भेद नहीं करता है। मान लीजिए पुराने जो लोग हैं उनका जीएस प्रिपेयर होगा, लेकिन करेंट अफेयर उनको पढ़ना ही पड़ेगा, तो यहाँ पे जो है आप लीड कर सकते हैं अच्छा जो है प्रिपेयर करके। चलिए, तो इस लेक्चर को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर देंगे, आप लोग से रिक्वेस्ट है इसे अधिक से अधिक शेयर कर देंगे ताकि कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाए। इसके अलावा जो भी बेहतर से बेहतर करेंट अफेयर होगा हम जल्दी लेके आएंगे। एक जो है ईयरली मैगजीन हम करेंट अफेयर का कवर किए थे, यहाँ पे आपको घटना चक्रवार्षिकी का प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं।
ठीक है, चलिए तो इसके अलावा फीडबैक कोई कमेंट होगा तो आप कमेंट जरूर करेंगे। तो एक एक प्रश्न को ध्यान से देखें और करें। तो ये ओनली आईएएस के द्वारा जो है यूपीपीसीएस जो है वाला में ये मासिक संकलन का एक क्या है आपका एमसीक्यू है। ठीक है, चलिए तो एक एक प्रश्न को हम लोग देखते हैं यहाँ पे। ठीक है, पहला प्रश्न यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों की स्थापना दिवस एक नवंबर को है। अब ये थोड़ा स्टेटिक प्रश्न भी हो गया क्योंकि एक नवंबर अभी हाल फिलहाल में भी था, तो ऐसे प्रश्न पूछा गया कर्नाटक, पंजाब, छत्तीसगढ़, नीचे दिए विकल्पों में सही उत्तर चुने। आंसर करें इसका। देखिए आप लोग आंसर किए होंगे और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, एक, दो और तीन, तीनों सही है यहाँ पे। देखिए बात करें अगर एक नवंबर की तो यहाँ पे कर्नाटक दिख रहा है और कर्नाटक जो है इसका स्थापना कब हुआ था आपका, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ठीक है, इसके बाद पंजाब दिख रहा है आपको, पंजाब जो है ये भी एक नवंबर जो है आपका उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है, छत्तीसगढ़ की बात करेंगे तो ये भी आपको एक नवंबर जो है दो हज़ार को। ये थोड़ा सा ईयर भी आप याद रखेंगे, उन्नीस सौ छप्पन में कर्नाटक, उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब और दो हज़ार में आपका ये छत्तीसगढ़। इसके अलावा भी बात करेंगे तो मध्य प्रदेश हो गया आपका, नेक्स्ट हरियाणा हो गया, और इसके अलावा आपका केरल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये इन लोगों का भी स्थापना दिवस एक नवंबर को ही होता है। ठीक है, साथ साथ देखेंगे तो दिल्ली, चंडीगढ़, पुदुचेरी और लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार, ये जो केंद्र शासित प्रदेश है ये भी एक नवंबर को इनका भी स्थापना दिवस होता है। ये सब थोड़ा ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या दो, गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव 2023 का चौथा संस्करण भारतीय नौसेना के द्वारा नेवल फॉर कॉलेज गोवा के तत्वावधान में आयोजित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा इस वर्ष के सम्मेलन का विषय था? थीम पूछा गया आपसे। पहला ऑप्शन है हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री जो है सुरक्षा, सामान्य समुद्री प्राथमिकताओं को सहयोगात्मक जो है समन ढांचे में परिवर्तित करना, समुद्री जो है सुरक्षा और उभरते गैर पारंपरिक खतरे, आईओआर नौसेना के लिए सक्रिय भूमिका का मामला, हिंद महासागर क्षेत्र में सामान्य समुद्री प्राथमिकताएं और क्षेत्रीय समुद्री सुरक्षा की आवश्यकता, अंतर्राष्ट्रीय संबंध निर्माण में समुद्री क्षेत्र की भूमिका। तो सिंपल है कि गोवा मैरीटाइम जो कंक्लेव हुआ था उसका आपसे थीम पूछा गया है।
अब देखिए इस प्रश्न को जो है दूसरे तरीके से भी बनाया जा सकता है, तो हम लोग बिल्कुल ही पेशेंस के साथ, भले ही टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाए, लेकिन इसके इर्द गिर्द क्या बातें और बन सकती है उसको भी ध्यान रखते हुए आगे बढ़ेंगे। बाकी अगर मान लीजिए कोई भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर दो ही है, इससे रिलेटेड आपको कोई और इन्फॉर्मेशन पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखने का प्रयत्न करेंगे। देखिए इसका आंसर आप लोग किए होंगे और सही आंसर इसका क्या है, ऑप्शन ए, हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री सुरक्षा, सामान्य समुद्री प्राथमिकताओं को सहयोगात्मक समन ढांचे में परिवर्तित करना। यदि देखिए बात करें गोवा जो है मैरीटाइम कंक्लेव का, तो ये 2023 में इसका आयोजन हुआ और इसका कौन सा था, ये चौथा संस्करण था। ठीक है, इसका आयोजन कब हुआ है, तो आपको 29 जो है से लेके 31 अक्टूबर, 29 से लेके 31 अक्टूबर 2023 तक हुआ है। और ये जो भारतीय नौसेना के द्वारा है, नेवल कॉलेज गोवा के तत्वाधान में आयोजित किया गया था। और ये क्या होता है, द्विवार्षिक आयोजन होता है, यानी इससे पहले जो है इसका आयोजन कब हुआ था, तो 2021 में, इससे पहले 2019 में, ठीक है, उससे पहले 2017, ऐसे ही तो ये चौथा था, तो 2017 से शुरू हुआ है। ठीक है, तो ये क्या है आपका द्विवार्षिक आयोजन है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, विषय आपको पता ही चल गया। तो अब इसी प्रश्न को जो है दूसरे तरीके से भी बनाया जा सकता था। ठीक है, पूछा जा सकता था बताइए निम्नांकित में से कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट आपको डाल दिया जाता कि जो जीएमसी है गोवा मैरीटाइम कंक्लेव, ये द्विवार्षिक आयोजन इसका होता है। पहली बार इसका आयोजन जो है 2017 में किया गया था। बताइए कौन सा सही है, केवल एक, केवल दो, एक या दो, दोनों। तो आपको इस तरह से इन्फॉर्मेशन को कवर करना है। आपको जो है हॉरिजॉन्टल के साथ साथ वर्टिकल अप्रोच भी अपनाना है किसी भी करेंट अफेयर को पढ़ना है तो, तब आपका करेंट अफेयर पे जो है मजबूती ज़्यादा बेहतर हो सकेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हिंद महासागर रिम एसोसिएशन हाल ही में खबरों में देखा गया, इसका सचिवालय कहाँ पे स्थित है? हिंद महासागर रिम एसोसिएशन भारत है, मॉरिशस, सेशल्स या थाईलैंड। ठीक है, सही आंसर इसका आप लोग होंगे option number B, Mauritius. Hind Mahasagar rim association क्या है, एक अंतर सर, आपको सरकारी संगठन है और इसका स्थापना कब हुआ था, ये भी बात ध्यान रखेंगे। इसका स्थापना हुआ था आपका सात मार्च उन्नीस सौ संतानवे। ठीक है, तो सात मार्च उन्नीस सौ संतानवे को हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का क्या हुआ था, गठन हुआ था। अब इसमें सदस्य में दूसरा प्रश्न ये आता है, क्या भारत शामिल है? हाँ बिल्कुल इसमें भारत शामिल है, बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, सदस्यों में देखेंगे तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया, बांग्लादेश, सिंगापुर, सोमालिया, ठीक है, काफ़ी सारे जो है देश इसमें शामिल हैं। और बाकी यहाँ पूछा गया था कि इसका जो है सचिवालय, तो ये मॉरिशस में ध्यान रखेंगे। अगला देखें, अगला प्रश्न है, विश्व शहर दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। 2023 का थीम सभी के लिए टिकाऊ शहरी भविष्य का वित्त पोषण था। नीचे दिए विकल्प में सही उत्तर आपको बताना है, आंसर करें इसका।
देखिए बात हो रही है विश्व शहर दिवस की, तो ये 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा नामित किया गया इसे, तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। 2023 की थीम की अगर बात करेंगे तो सभी के लिए टिकाऊ शहरी भविष्य का वित्त पोषण है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो आप लोग आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी किए होंगे। ठीक है, चलिए तो 2000 जो है 23 के लिए थीम भी थोड़ा ध्यान रखेंगे कि सभी के लिए टिकाऊ शहरी भविष्य का वित्त पोषण। विश्व शहरी दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। पहली बार जो है ये आयोजन कब मनाया गया था? तो 2000 आपको 14 में। ठीक है, ये भी थोड़ा ध्यान रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 5। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने 8वीं बार पुरुषों का वैलन डी और जो है पुरस्कार जीता? लियोनेल मेसी, विराट कोहली, नोवाक जोकोविच या माइकल फेल्प्स। अच्छा प्रश्न आंसर करें। ठीक है, देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए, लियोनल जो है मेसी। तो मेसी के द्वारा जो है ये किस देश से आते हैं आपको? अर्जेंटीना से आते हैं, और इन्हीं के द्वारा जो है ये बैलन डी और पुरस्कार जो है 8वीं बार जीता गया। ठीक है, अगला देखिए वैलन डी आर पुरस्कार के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। ये एक वार्षिक तैराकी पुरस्कार है। इसे पहली बार 1956 में प्रदान किया गया था। नीचे दिए गए विकल्पों में सही उत्तर आपको बताना है। देखिए अभी थोड़ी देर पहले बात की है कि लियोनेल मेसी को मिला, तो ये तैराकी का पुरस्कार तो होगा नहीं, तो आप ऐसे ही इस ऑप्शन को जो है एलिमिनेट कर सकते थे। और ये पहली बार जो है 1956 में प्रदान किया गया था, तो ये पुरस्कार जो है 1956 से दिया जा रहा है। ठीक है, बैलन डी और पुरस्कार जो है सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को मिलता है, जो वर्ष में जो है सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया हो किस क्षेत्र में? फुटबॉल के क्षेत्र में। ठीक है, तो ये मेसी को जो है 8वीं बार मिला था, ये बात ध्यान रखेंगे। और ये बैलन डी पुरस्कार जो है किसके लिए है? तो ये वार्षिक जो है सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल खिलाड़ी के लिए है। तो इनको जो है मेसी को तो 8 बार मिला है। इसके अलावा रोनाल्डो को जो है ये पुरस्कार अभी तक 5 बार रोनाल्डो को भी मिल चुका है। अगला प्रश्न देखेंगे, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या बन जाएगा? 6 का बी, केवल 2 यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की शास्त्रीय भाषाओं में से एक है? देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है। उड़िया, भोजपुरी, कोंकणी, असमिया, शास्त्रीय भाषाओं में से एक कौन सा है ये पूछा गया है। आंसर करें इसका। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे उड़िया। देखिए करेंट अफेयर का जो ये सेशन है आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहने वाला है, बहुत कुछ सीख के आप जाने वाला है। बिल्कुल धैर्य से जो है देखेंगे एक एक प्रश्न को। अच्छा, जिनको स्लो लगे है, लग रहा है तो यूट्यूब आपको ऑप्शन देता ही है 1.25 या 1.5 या 1.75 या 2.0 करके आप लोग देख सकते हैं। देखिए तो यहाँ पे जो है आंसर आपका उड़िया बन गया। अब भारत की शास्त्रीय भाषाओं के बारे में बात किया जाए तो भारत में जो है 6 शास्त्रीय भाषाएं हैं टोटल। ठीक है, ध्यान रखेंगे। एक है आपका तमिल, ठीक है, तमिल को जो है आपको 2004 में। इसके अलावा देखेंगे तो संस्कृत, दूसरा संस्कृत को जो है आपको 2005 में, ठीक है। फिर आपका कन्नड़ हो गया, ठीक है, कन्नड़ आपको 2008 में, तेलुगु, ठीक है, मलयालम और उड़िया, ठीक है, उड़िया को सबसे लेटेस्ट 2014 में एंट्री दिया गया। तमिल हो गया, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और उड़िया, ये छह नाम आप याद रखेंगे। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आठ मुख्य उद्योगों का हिस्सा नहीं है? देखिए आठ ही मुख्य उद्योग है, आपको पता है, और उसमें पूछा गया कि कौन हिस्सा नहीं है। कोयला, उर्वरक, लोहा या सीमेंट। देखिए इसका सही आंसर क्या बन जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, लोहा। आठ ही आपको उद्योग है और आठ प्रमुख उद्योग है जिनका उत्पादन का संयुक्त और व्यक्तिगत प्रदर्शन मापा जाता है। और आठ उद्योग में जो नाम आता है, पहला यहाँ पे कोयला दिख रहा है आपको, कोयला हो गया। इसके अलावा जो है कच्चा तेल हो गया आपका, प्राकृतिक गैस हो गया, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट और बिजली। तो ये सब ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या नौ। मेरा युवा भारत 31 अक्टूबर 2023 को प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो मेरा युवा भारत सबसे पहले है क्या, ठीक है, देखिए यहाँ पूछा गया है कि ये एक स्वायत्त निकाय है, इसका लाभ 15 से 29 साल के युवाओं को होगा। बताना है कि कौन सा इस स्टेटमेंट सही है। ठीक है, आंसर आप लोग कर लिए होंगे और सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही सही है। देखिए बात करें अगर मेरा युवा भारत का, मेरा युवा भारत, तो इसके बारे में यदि बात करेंगे तो 31 अक्टूबर को ही राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पे, ठीक है, तो 31 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय एकता दिवस। इसी के अवसर पे जो है आपको कर्तव्य पथ पे देश के युवाओं के लिए मेरा युवा भारत जो है प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया और इसमें जो है 15 से 29 साल के युवाओं को ही क्या होगा, लाभ जो है प्राप्त होगा। ठीक है, और मेरा युवा जो भारत है इस प्लेटफॉर्म पे देखेंगे तो ये फिजिटल प्लेटफॉर्म है। फिजिटल कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे भौतिक, भौतिक और साथ ही साथ जो है आपको डिजिटल दोनों का समावेशन है। ठीक है, तो इसमें शारीरिक गतिविधि के साथ साथ डिजिटल रूप से भी जुड़ने का अवसर प्रदान होगा। तो ये ध्यान रखेंगे कि कैसा है, तो फिजिटल प्लेटफॉर्म है। ठीक है, कब शुरुआत किया गया, तो इकतीस, इकतीस अक्टूबर को जो है राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पे। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। एशियाई पैरा खेल के बारे में पूछा गया है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ठीक है, ये कहाँ इसका आयोजन हुआ, हांजो चीन में, मास्को रूस में, सियोल दक्षिण कोरिया में या मनीला फिलीपींस में।
चलिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, हांजो, चीन में। ठीक है, एशियाई पैरा ओलंपिक 2023 का आयोजन का अगर बात करें तो ये कहाँ हुआ था आपको? हांजो जो है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में। ठीक है, और भारतीय एथलीट की ओर से देखा जाए तो आखिर इसमें कितना जो है पदक जीता गया, तो याद रखेंगे टोटल जो है 111 पदक जीता गया भारतीय एथलीटों के द्वारा। ठीक है, 111 में भी देखेंगे तो आपको 29 जो है स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल रहा। ठीक है, नेक्स्ट जो है 31 इसमें आपको रजत और तीसरे नंबर पे जो है इक्यावन यहाँ पे आपको कांस्य पदक। अगर देखेंगे तो पदक तालिका में जो है भारत का स्थान कितने पे था, तो पांचवें पे था। तो अगर पूछा जाए कि एशियाई पैरा ओलंपिक गेम में सबसे ज़्यादा पदक कौन जीता, तो ये हो जाएगा आपका चीन। एक नंबर पे चीन, दूसरे पे जो है ईरान, फिर जापान और कोरिया गणराज्य चौथे पे और पांचवें पे भारत। तो चीन सबसे ज़्यादा पदक तालिका में नंबर वन पे रहा। भारत टोटल कितना जीता? 111। अब देखिए इस प्रश्न को जो है दूसरे तरीके से भी फ्रेम किया जा सकता है, इसलिए ये इन्फॉर्मेशन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी जरूर आप लोग ध्यान देंगे। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह। यहाँ पूछा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कोझिकोड को हाल ही में संगीत के शहर के रूप में यूनेस्को जो है क्रिएटिव सिटी नेटवर्क का दर्जा प्राप्त हुआ। ग्वालियर को हाल ही में साहित्य के शहर के रूप में यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज का नेटवर्क का दर्जा जो है प्राप्त हुआ। बताना है कौन सा सही है। अब देखिए कोझिकोड को दिया है यहाँ पे संगीत के क्षेत्र में, ठीक है, और ग्वालियर को जो है साहित्य के क्षेत्र में। इसमें बताना है कौन सा उत्तर आपका सही है। केवल एक है, दो, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या बनेगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर आपका डी, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए विश्व जो है शहर दिवस में जो है पचपन शहर को यूनेस्को जो है क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में शामिल किया गया। कितने शहर को? पचपन शहर को। और इसमें बात करेंगे तो नया नया अगर बात करेंगे तो सौ से अधिक जो है देशों के तीन सौ पचास से अधिक शहर सम्मिलित हैं। और इसमें किस किस सेक्टर में जो है शहरों को शामिल किया जाता है, तो सात इसमें रचनात्मक क्षेत्र रखा गया, जैसे शिल्प का क्षेत्र हो गया, लोक कला हो गया आपका, डिजाइन हो गया, पाक कला हो गया, फिल्म, साहित्य, मीडिया कला और संगीत, ये जो है सेक्टर में जो है सम्मिलित किया जाता है। और भारत का केरल का जो कोझिकोड है ये साहित्य शहर के रूप में इसको नामांकित किया गया है, ना कि संगीत। तो ये साहित्य शहर के लिए है, तो ये ऐसे में गलत हो गया था। ग्वालियर की अगर बात किया जाए तो ग्वालियर जो है ये आपको संगीत शहर के रूप में इसको जो है शामिल किया गया है, ठीक है, तो ये भी बात ध्यान रखेंगे। तो ऐसे में दोनों स्टेटमेंट आपका गलत हो गया था। अगला देखेंगे प्रश्न संख्या बारह, यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क निम्नलिखित में से किस वर्ष में संगठित किया गया था? दो हज़ार चार, नौ, दो हज़ार उन्नीस या दो हज़ार इक्कीस? आंसर करें। बात पूछा जा रहा है आपसे U N C यूनेस्को जो है क्रिएटिव सिटीज UCCN के बारे में। देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 2004। ये 2004 में ही बना था। और आखिर जो यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क बना था इसका टारगेट क्या था, लक्ष्य क्या था बनाने का? तो उन शहरों के साथ उनके बीच सहयोग को बढ़ावा देना जिनको जो है सतत शहरी विकास के लिए रचनात्मक और रणनीतिक कारकों के रूप में जो है पहचानता है। ठीक है, अभी एक प्रश्न अगर आपसे पूछा जाए तो कि दुनिया में अभी जो है इस नेटवर्क में कितने शहर शामिल हैं, ठीक है, तो लगभग जो है 300 शहर वर्तमान नेटवर्क में इसमें शामिल हैं, लगभग लगभग 300 शहर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 13। निम्नलिखित में से किस लेखक को हाल ही में वैश्विक सांस्कृतिक समझ के लिए 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुस्तक जो है आपको पुरस्कार के लिए विजेता के रूप में नामित किया गया है? चलिए आप लोगों को दिख पा रहा होगा प्रश्न। तो ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार के लिए किसको नामित किया गया है? नंदिता दास, शशि थरूर, अरुंधति राय या अमीश त्रिपाठी। देखिए सही आंसर आप लोग किए होंगे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे नंदिता दास। वैश्विक सांस्कृतिक समझ के लिए 2023 का जो है ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार इन्हीं को दिया गया। और इनको पुरस्कार जो है किस पुस्तक के लिए दिया गया है? तो कोटिंग इंडिया, ठीक है, इंग्लैंड और Mughal India and the origin of empire के लिए ये पुरस्कार ये जीती हैं। अगला देखिए, हाल ही में राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 जारी किया गया। इस संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। पहला, खाद्य सुरक्षा सूचकांक जो है नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। ये भारतीय राज्यों के साथ साथ केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन पर भी प्रकाश डालता है। बताना है इसमें कौन सा सही है। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक। चलिए आप लोग आंसर किए होंगे और सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, केवल दो यहाँ पे सही है। देखिए राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक की बात किया जाए तो ये भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी FSSAI के द्वारा जारी किया जाता है, ना कि नीति आयोग के द्वारा। ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? FSSAI के द्वारा। ठीक है, और इसमें देखेंगे तो भारतीय राज्यों केंद्र शासित प्रदेश सारे के प्रदर्शन को शामिल किया गया। अब आपसे एक प्रश्न है, आप बताइए राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में नंबर वन पे कौन है? आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगला देखते हैं प्रश्न, प्रश्न संख्या पंद्रह। हाल ही में एक नई उच्च जो है तो प्रोट क्वांटम समर्थित हरित हाइड्रोजन उत्पादन तकनीक का जो है उद्घाटन किया, जो थोक में हरित हाइड्रोजन उत्पाद को बढ़ावा दे सकती है। निम्नलिखित संस्थानों में संस्थानों की टीम ने इस तकनीक को विकसित किया है। इस तकनीक को विकसित करने वाला कौन सा संस्थान है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, नैनो और शीतल पदार्थ विज्ञान केंद्र बेंगलोर, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु या भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली। अच्छा प्रश्न है। ये हरित हाइड्रोजन उत्पादन तकनीक के बारे में आपसे पूछा गया है। एक नया उच्च जो है थ्रूपुट क्वांटम समर्थित हरित हाइड्रोजन जो उत्पादन तकनीक, और ये क्या करेगा आपको हरित हाइड्रोजन को बढ़ावा देगा। आंसर आप लोग कर लिए होंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? बीएचयू बनारस हिंदू जो है विश्वविद्यालय, ठीक है, इसी के द्वारा जो है ये आपको विकसित किया गया है तकनीक। और आपको पता ही है हरित हाइड्रोजन कितना जरूरी है आज के समय के लिए। तो पर्यावरण अनुकूल जो है ऊर्जा का एक बहुत ही बेहतर स्रोत है आपका ग्रीन हाइड्रोजन, और इस पर बहुत सारा काम हो रहा है भारत और विश्व में, और इसमें काफ़ी आगे जाने का जो है चांसेज है। अब इससे क्या होगा, ग्रीन एनर्जी से आपको क्या होगा, पोल्यूशन थोड़ा सा पहले से कम होगा और पर्यावरण जो है बेहतर होगा। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या सोलह। फोर्ब्स की विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2023 सूची में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय पीएसयू निम्नलिखित में से कौन सा है? बीएसपीएल है, आईओसीएल है, एनटीपीसी या ओएनजीसी। सही आंसर यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी, एनटीपीसी। ठीक है, देखिए हर साल जो है फोर्ब्स के द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता का सूची जारी किया जाता है, और ऐसे में जो है इसमें भारत का पूछा गया था तो भारत का एनटीपीसी का लिस्ट में नाम आता है इसमें, और एकमात्र ये भारतीय कंपनी है। ठीक है, सात सौ कंपनियों का लिस्ट है इसमें, और इसमें इसका पोजीशन दो सौ इकसठ रहा। अगला देखिए, फोर्ब्स ने 2023 में विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ताओं की सातवीं जो है वार्षिक सूची बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बाजार अनुसंधान फॉर्म के साथ साझेदारी की? तो यह है क्राइंगेट है, डेलियाट है, इप्सोस है या स्टेटिस्टा है। आंसर करें। तो ये जो सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता का जो अभी सूचकांक जारी किया गया, तो इसमें किसका मदद लिया गया है आपको? सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे स्टिस्टा। ठीक है, तो इसके लिए जो है मार्केट रिसर्च फर्म है स्टिस्टा, इसी के द्वारा साझेदारी करके और इसे साझेदारी करके ये जो है रैंक निकाला गया। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों विचार करना है। बच्चों का बौनापन पाँच वर्ष से कम उम्र के ऐसे बच्चों का समूह है जिनका वजन उनकी ऊंचाई के अनुपात में कम है, जो तीव्र अल्प पोषण को दर्शाता है। बच्चों का कमजोर होना पाँच साल के कम उम्र के ऐसे बच्चों की हिस्सेदारी से है जिनकी लंबाई उनके उम्र के हिसाब से कम है और जो दीर्घकालीन कुपोषण को दर्शाता है। बताना है इसमें कौन सा सही है। अब ये एक स्टेटिक फैक्ट भी हो सकता है कि बच्चों का बौनापन से आप क्या समझते हैं, बच्चों का कमजोर होना ये टर्म जो है क्या इंडिकेट कर रहा है। आंसर करें।
देखिए इसका सही आंसर किए होंगे आप लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, इनमें से कोई भी नहीं। बच्चों का बौनापन की अगर बात करेंगे तो पाँच वर्ष से कम उम्र के उन बच्चों का समूह है जो लंबाई आयु के अनुपात में जिनका कम हो, यहाँ पे ऊंचाई नहीं, जिनकी लंबाई जो है आयु के अनुपात में कम हो, इसे हम बौनापन बोलते हैं। बौनापन था तो हाइट से रिलेटेड ही बात होगा तो ये गलत हो गया। कमजोर होने का तात्पर्य क्या होगा कि पाँच वर्ष से कम बच्चों का ये भी समूह होता है जिनका वजन लंबाई के अनुपात में कम हो, ठीक है, तो लंबाई के अनुपात में जिनका वजन कम हो इसे कमजोर होना की श्रेणी में रखा गया तो ये भी गलत हो गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या उन्नीस। अगला देखिए, प्रत्येक देश के वैश्विक भुखमरी सूचकांक स्कोर की गणना एक सूत्र के आधार पर की जाती है जो चार संकेतकों को जोड़ती है। ये एक भुखमरी की बहुआयामी प्रकृति की को प्रदर्शित करती है। निम्नलिखित संकेतों में कौन-कौन है? देखिए यहाँ पे लिखा है बाल मृत्यु दर, बच्चों का बौनापन, बच्चों में दुर्बलता दुर्बलता हो गया, पेयजल, अल्पपोषण, स्कूली शिक्षा के वर्ष। ठीक है, इसका ऑप्शन अगले पेज में है। निम्नलिखित विकल्पों में एक दो तीन चार है, दो तीन चार पाँच, एक दो तीन पाँच या दो चार पाँच छः। ठीक है, देखिए तो ये जो वैश्विक भुखमरी सूचकांक आपको निकाला जाता है, इसमें जो है आधार जो है चार संकेतक लिया जाता था, उसी में पूछा गया है। तो इसमें देखिएगा तो बाल मृत्यु दर रखा जाता है, बच्चों का बौनापन होता है, बच्चों में दुर्बलता होता है और स्कूली शिक्षा का अल्पपोषण, ठीक है, अल्पपोषण को रखा जाता है। तो ऐसे में जो है एक दो तीन और पाँच, ठीक है, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। एक दो तीन और पाँच ऑप्शन आपका सी में है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक जो है इसमें जो है ये सब डायमेंशन आपको कवर किए जाते हैं कि अल्पपोषण हो गया, बच्चों का बौनापन हो गया, बाल दुर्बलता हो गया, बाल मृत्यु दर, इन सब को जो है देखते हुए और ये जो है आपको सूचकांक जारी किया जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन मनोहर पारिकर युवा वैज्ञानिक पुरस्कार का प्राप्त करता है? Doctor Madhavraj S, doctor Seema Bhatnagar, doctor Kavita Singh, doctor Balkrishna Murthy. Manohar Parrikar युवा वैज्ञानिक पुरस्कार। ठीक है, देखिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे डॉक्टर माधवराज एस। ठीक है, तो ये जो है इसरो के ईवर राव जो है सैटेलाइट सेंटर के हैं डॉक्टर माधवराज एस, और इन्हीं को क्या मिला है आपको मनोहर पारिकर युवा वैज्ञानिक पुरस्कार, और ये पाने वाले पहले जो है ये प्राप्तकर्ता भी बन गए हैं। इस पुरस्कार में जो है पाँच लाख रुपया आपको नगद जो है प्राइज दिया जाता है। ठीक है, ये पुरस्कार जो है आपको तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस को जो है पारिकर की जयंती पे इसको शुरू किया गया, मनोहर पारिकर विज्ञान महोत्सव।
ठीक है, तो 13 दिसंबर को जो है मनोहर पारिकर जयंती, ये भी बात ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, दूसरा voice of the global south summit हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया गया? अच्छा प्रश्न है, इंडोनेशिया, भारत, श्रीलंका और मॉरिशस। आंसर करें, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number B, Bharat. ये दूसरा था आयोजन voice of the global south summit का, कहाँ पे किया गया? ये भारत में किया गया। 17 नवंबर जो है 2023 को ये जो है आपको आभासी ही हुआ। ठीक है, तो ये वॉइस ऑफ जो है ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन का मेजबानी किसके द्वारा? भारत के द्वारा वर्चुअली किया गया, ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 22, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2023 के लिए वर्ष का अपना शब्द वर्ड ऑफ द ईयर किसको घोषित किया है? हैलुसिनेट, एसिनेट, जोनोसाइट या माइग्रेंट। देखिए कैम्ब्रिज के द्वारा किसको किया गया है? हैलुसिनेट के द्वारा। तो हैलुसिनेट शब्द को जो है वर्ड ऑफ द ईयर जो है बताया गया है, ये बात याद रखेंगे। ठीक है, अच्छा आपसे एक जो है और प्रश्न है, एआई, एआई के जो है किस डिक्शनरी द्वारा जो है वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगला देखते हैं, संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 का नवा संस्करण हाल ही में जो है इसका आयोजन हुआ। ये भारत और किस देश के बीच जो है संयुक्त सैन्य अभ्यास है मित्र शक्ति 2023? ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, श्रीलंका या इंडोनेशिया। तो देखिए मित्र शक्ति 2000, मित्र शक्ति किसके और किसके बीच किया जाता है? भारत और श्रीलंका के बीच। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। ठीक है, ये इसका नवा संस्करण था। ठीक है, और ये इसका आयोजन कहाँ हुआ? औथ पुणे में हुआ, ये भी बात ध्यान रखेंगे। औथ जो है पुणे में इसका आयोजन हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 24, भारत में स्वदेशी रूप से विकसित हल्के टैंक जोरावर के पहले जो है प्रोटोटाइप का परीक्षण जल्द ही शुरू होने वाला है। इसे लर्सन एंड टर्बो एवं किसके द्वारा विकसित किया गया है? भारत के स्वदेशी रूप से विकसित जो है हल्के आपका टैंक जो है जोरावर, तो ये एक तो लर्सन एंड एल एन टी हो गया, और किसके द्वारा? इसरो, डीआरडीओ, एच ए एल या जी आर एस ई। आंसर करें, तो एल एन टी और डीआरडीओ के द्वारा जो है विकसित किया गया। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका सही बन जाएगा। ठीक है, तो ये स्वदेशी रूप से विकसित है हल्का टैंक, नाम क्या है इसका? जोरावर, ध्यान रखेंगे। और ये पहला प्रोटोटाइप मुख्य रूप से हिमालयी सीमा क्षेत्र में चीन के साथ जो है विवादित सीमा पे इसको तैनाती में जो है यूज किया जाएगा। तो एक तो डीआरडीओ हो गया आपका, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, और एक लार्सन एंड टुब्रो हो गया, इन्हीं के द्वारा जो है ये विकसित किया गया है।
अगला देखें, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का नौवां संस्करण 17 से 20 जनवरी 2024 को कहाँ आयोजन किया गया? अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का चेन्नई, तमिलनाडु, फरीदाबाद हरियाणा, नागपुर महाराष्ट्र या कोझिकोड केरल। देखिए आंसर आप लोग कर लिए होंगे। और अब की बार जो है भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये फरीदाबाद हरियाणा में। ठीक है, फरीदाबाद हरियाणा में इसका आयोजन किया गया। आगे बढ़ते हैं और एक बात और याद रखेंगे, ये भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का थीम भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसका थीम था आपका अमृत काल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक आउटरीच। अमृत काल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी जो है सार्वजनिक आउटरीच। अगला देखते हैं, green house gas bulletin carbon dioxide, methane और नाइट्रस ऑक्साइड के लिए विश्व स्तर पर औसत सतह जो है मूल अंश दर्शाया है। पिछले वर्ष के दौरान मूल अंश के साथ उनकी तुलना करता है, इसे जारी किया गया है। चलिए आंसर आप लोग कर लिए होंगे। सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, विश्व मौसम विज्ञान संगठन। ठीक है, ग्रीन हाउस बुलेटिन विश्व जो है मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा ही ये वैश्विक वायुमंडल निगरानी कार्यक्रम पे ये बात की गई है। और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड हो गया आपका, मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया। ठीक है, यहाँ पे एन टू ओ है, ठीक है, एन टू ओ है तो नाइट्रस ऑक्साइड है, ये सी एच फोर हो जाएगा, ये सी ओ टू हो जाएगा। के लिए विश्व स्तर पे जो है औसत सतह मोल अंश के लिए जो दर्शाया गया है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग की मेजबानी की है? एपेक, चीन, अमेरिका, भारत और सिंगापुर। तो अच्छा प्रश्न है, आंसर करें। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी। तो एपेक का मेजबानी किसके द्वारा? अमेरिका के द्वारा। सैन फ्रांसिस्को में जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका जो है आपका एपेक का जो है क्या किया गया, आयोजन किया गया। एपेक के जो है आर्थिक नेता सप्ताह के रूप में। एपेक का विषय क्या था ये पूछा जा सकता है, तो सभी के लिए एक लचीला और टिकाऊ भविष्य बनाना। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 28। हाल ही में माउंट एटना में वर्ष 2023 का पहला विस्फोट हुआ, ये निम्नलिखित में से किस देश में है? तो इससे आप लोग परिचित होंगे ही। सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इटली। ठीक है, इटली का जो है सिसिला के पूर्वी तट पे जो है ज्वालामुखी है माउंट एटना, और इसमें विस्फोट देखने को मिला था।
और काफ़ी ये जो है विस्फोट बृहद पैमाने पर देखने को मिला था। चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रीय जल पुरस्कार के संदर्भ में बताना है। यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। पहला, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2018 में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य जनता को जल के महत्व के बारे में जागरूक करना और उन्हें सर्वोत्तम जल उपयोग प्रथाओं को अपनाने के लिए प्रेरित करना है। सभी श्रेणियों में पुरस्कार विजेता में प्रशस्ति पत्र, ट्रॉफी, नगद पुरस्कार दिया जाता है। बताइए कौन सा इसमें विकल्प सही है। तो ये बात है जल पुरस्कार को लेके। देखिए आप लोग आंसर इसका कर लिए होंगे। तो पहली बार जल पुरस्कार 2018 में शुरू किया गया था, बात सही है बिल्कुल। साथ ही साथ जो है उद्देश्य क्या होता है इसका, तो जल के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना, सर्वोत्तम जल उपयोग के बारे में बताना, तो ये बिल्कुल ये भी सही है। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट सही है यहाँ पे। और सर्वश्रेष्ठ राज्य, सर्वश्रेष्ठ जिला का इसमें जो है आपको ट्रॉफी प्रशस्ति सम्मानित किया जाता है। तो यहाँ पे लिखा है तीसरा में कि सभी श्रेणियों में पुरस्कार विजेता को प्रशस्ति पत्र, ट्रॉफी, नगद, ये जो है सही नहीं माना जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका ए बन जाएगा यहाँ पे, एक और दो दोनों सही हो जाएगा। इसमें जो है आपको सर्वश्रेष्ठ जिला, सर्वश्रेष्ठ राज्य हो गया, श्रेणी में विजेता को ट्रॉफी और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। इसमें देखेंगे तो सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत हो गया, सर्वश्रेष्ठ जो है शहरी स्थानीय निकाय बन गया, सर्वश्रेष्ठ उद्योग हो गया, सर्वश्रेष्ठ नागरिक सोसाइटी, ठीक है, इस सब क्षेत्रों में जो है आपको प्रशस्ति पत्र और नगद पुरस्कार भी दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या जो है आपका तीस, ऑडिट दिवस प्रत्येक वर्ष निम्नलिखित में से किस दिन को मनाया जाता है? ऑडिट दिवस 6 अक्टूबर, 16 अक्टूबर, 6 नवंबर या 16 नवंबर। आंसर करें। देखिए ऑडिट दिवस जो है कब मनाया जाता है, तो ये आपको 16 नवंबर को, ठीक है, 16 नवंबर 2023 को नई दिल्ली में जो है तीसरा ऑडिट दिवस जो है मनाया गया। अगला देखते हैं, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के संदर्भ में बताना है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 148 भारत के जो है महानियंत्रक और महालेखा परीक्षा की नियुक्ति से संबंधित है। कैग जो है इसके संबंध में कैग संसद के अधिनियम द्वारा संस्थापित एक वैधानिक निकाय है। कैग का जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया से और समान आधारों द्वारा पद से हटाया भी जा सकता है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा राज्य व्यवस्था से रिलेटेड प्रश्न हो गया, आंसर करें।
देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। देखिए भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षा की बात करें तो अनुच्छेद 148 इसकी जो है नियुक्ति संबंधित है, तो ये बात तो बिल्कुल ही आपका सही है। कैग को जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया से और समान आधारों पर से हटाया जा सकता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। आप लोग आंसर किए होंगे ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट है कि संसद के अधिनियम द्वारा स्थापित एक वैधानिक निकाय है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगा आपका, सही नहीं बनेगा। देखिए इसको एक संवैधानिक जो है प्राधिकरण के रूप में स्थापित किया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 32, निम्नलिखित में से किस हॉलीवुड अभिनेता को चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रतिष्ठित सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अच्छा प्रश्न है, आंसर करें। सही आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, option number B Michael Douglas, ठीक है। ये सत्यजीत रे जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये आपको हॉलीवुड अभिनेता निर्माता भी है माइकल डगलस, इन्हीं को प्रदान किया गया, याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किसे केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में पंद्रहवें और सोलहवें नवरत्न के रूप में घोषित किया गया? तो यहाँ पे पंद्रहवां और सोलहवां पूछा गया है, आपको बताना है। भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण, Ircon international limited, RITES limited, S Xavian limited या निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है ये बताना है। आंसर करें। सही आंसर आप लोग कर लिए होंगे और सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो इरकन, ठीक है, और आपको राइट्स, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बन जाएगा, ठीक है। तो एक तो हो गया आपका इरकन और एक हो गया आपका राइट्स, इन दोनों को जो है आपको नौ रत्न की श्रेणी में शामिल किया गया है, ठीक है। और नौ रत्न, मिनी रत्न, महारत्न, ये सब जो है इसका क्राइटेरिया क्या होता है ऑलरेडी हम एक्सप्लेन कर चुके हैं पहले आपका घटना चक्र का जो है करंट वाले सेशन में कि किसको जो है नौ रत्न माना जाएगा नहीं माना जाएगा, ठीक है। महारत्न के लिए जो है क्या क्राइटेरिया होता है, चलिए तो यहाँ पे याद रखेंगे आप लोग। ये पंद्रहवां नंबर का इरकन, सोलहवां नंबर का रिट्स हो गया, तो नौ रत्न में इनको शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन नंबर चौंतीस, खुदरा विक्रेता समुदाय को सशक्त बनाने के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने कौशल भारत मिशन के तहत सुपर पावर रिटेलर कार्यक्रम शुरू करने के लिए निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ साझेदारी की घोषणा की है? अमेजन इंडिया है, कोका कोला भारत, फ्लिपकार्ट या पेप्सिको इंडिया।
देखिए यहाँ पे खुदरा विक्रेता समुदाय को सशक्त बनाने के लिए पूछा गया। आंसर आप लोग कर लिए होंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Coca Cola Bharat. चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न संख्या 35 पूछा गया है कि सामग्री मुख्य रूप से दो मौलिक इलेक्ट्रॉनिक अवस्थाओं में से एक में मौजूद होती है, धात्विक और इंसुलेटिंग। हालांकि कुछ सामग्रियां बाहरी उत्तेजनाओं जैसे तापमान, दबाव, विद्युत क्षेत्र और बहुत कुछ के तहत इन दो राज्यों के बीच संक्रमण करने की उल्लेखनीय क्षमता प्रदर्शित करती है। एक टीम ने प्रयोगात्मक रूप से प्रदर्शित किया है परमाणु स्पिन की अजीब व्यवस्था से उत्पन्न चुंबकीय तनाव एक साथ संरचनात्मक चुंबकीय और धातु इंसुलेटर संक्रमण को संचालित करता है। ये टीम निम्नलिखित में से किस संस्थान से संबंधित है? देखिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? Option number B, Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research, Bangalore. अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 36। भारतीय नौसेना का वार्षिक शीर्ष स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन इंडो पैसिफिक क्षेत्रीय संवाद हाल ही में भारत के निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया? इंडो पैसिफिक क्षेत्रीय संवाद, चेन्नई, कोलकाता, नई दिल्ली या पुणे। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया 15 से 17 नवंबर 2023 को, याद रखेंगे। और पूछा जा सकता है कि बताइए इसका थीम क्या था। थीम याद रखेंगे, भारत प्रशांत समुद्री व्यापार और कनेक्टिविटी पे भू राजनीतिक प्रभाव। अगला देखें, अगला प्रश्न है सिल्कयारा सुरंग हाल ही में चर्चा में थी, ये भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, हिमाचल, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश। तो ये सिल्कयारा सुरंग जो है आप लोग आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Uttarakhand. Uttarakhand में जो है एन एच एक सौ चौंतीस के किनारे में स्थित है ये। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारत, बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया गया है? मुकुल राय, सौरभ गांगुली, रानी मुखर्जी या सुब्रत गुहा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number B, Sourav Ganguly. तो आप लोग उम्मीद कर रहे हैं कि मैक्सिमम क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर रहे होंगे और बहुत ही अच्छा अच्छा प्रश्न है और आपका पूरा शानदार एक रिवीजन हो जाएगा। चौवनवा जो है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हाल ही में भारत के निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया? मुंबई, गोवा, कोलकाता या नई दिल्ली।
देखिए तो इसका आंसर आपका क्या बन जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी गोवा। ये चौवनवा जो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ पे, गोवा में इसका आयोजन किया गया। ठीक है, इसमें एक सौ अंठानवे जो फिल्मों को प्रदर्शित किया गया, तेरह जो है विश्व प्रीमियम सहित, ये बात ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ कैचिंग डस्ट शुरुआती फिल्म थी यहाँ पे, और about dry grass mid day fest film थी, और द फेदरवेट ये समापन फिल्म थी। ये तीनों का नाम भी थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये किसको? ऑप्शन ए माधुरी दीक्षित को। ये चौवनवा जो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म में भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए विशेष मान्यता पुरस्कार किसको दिया गया? माधुरी दीक्षित को। अगला देखते हैं, 21 नवंबर 2023 को अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड 2023 पुरस्कार का समारोह आयोजन कहाँ पे हुआ? New York, San Francisco, Las Vegas या देवदूत। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये यहाँ पे न्यूयॉर्क शहर। ठीक है, ये पूछा गया था आपसे कि अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड, तो अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड कहाँ पे? ये न्यूयॉर्क शहर में आयोजन किया गया इसका। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 42, दो भारतीय को एमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, ये कौन है? वीरदास, शेफाली शाह, एकता कपूर या जिम सर्व। बाकी जो ऑप्शन इसका अगले पेज में है, 1 3, 2 3, 2 4 या 3 4। देखिए तो एक तो वीरदास और एक आपका एकता कपूर। देखिए भारतीय स्टैंड अप कॉमेडियन वीरदास, ठीक है, नेटफ्लिक्स पे वीरदास को जो है लैंडिंग के लिए एमी पुरस्कार जीता गया। और इसके अलावा जो है एकता कपूर, एकता कपूर को भी अंतर्राष्ट्रीय एमी जो है निदेशालय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये निर्देशन करती हैं, ठीक है, तो याद रखेंगे एक तो नाम आपका वीरदास और एक एकता कपूर, तो एक और तीन हो गया, और एक और तीन ऑप्शन में आपका ये ऑप्शन नंबर ए में है। अगला देखते हैं 43, ल्यूक जो है फ्रीडेन को लग्जमबर्ग का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा देश लग्जमबर्ग के साथ अपना सीमा साझा करता है? Belgium, Spain, Germany. तो ल्यूक फ्रीडेन क्या बने हैं? लग्जमबर्ग के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, आंसर करें, सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी, बेल्जियम और जर्मनी। ठीक है, बात करेंगे अगर मान लीजिए लग्जमबर्ग की, ठीक है, तो लग्जमबर्ग में देखेंगे तो यहाँ पे जर्मनी आपको, ठीक है, जर्मनी यहाँ पे सीमा शेयर करता है। इसके अलावा लेफ्ट साइड में यहाँ पे देखेंगे ये बेल्जियम हो जाएगा, ठीक है, इधर जो हो जाएगा आपका ये फ्रांस हो जाएगा। तो स्पेन यहाँ बाउंड्री शेयर नहीं करता है, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम।
तो ऑप्शन आपका एक और तीन ही बनता। आगे देखें, एवांडेंस इन मिलिटेंस गानों में ग्रेमी अवार्ड के लिए नामांकित किया गया है, इसे निम्नलिखित में से किस गायक ने गाया है? आंसर करें। देखिए इसका आंसर आप लोग कर लिए होंगे। सही आंसर यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका? Option number A, Falguni Shah. ठीक है, यहाँ पे जो है पूछा गया था आपका एमेंडेंस इन मिलिटेंस गाने में ग्रेमी अवार्ड के लिए जो नामांकित किया गया तो फाल्गुनी शाह ही बन जाती, आंसर इसका सही होता। चलिए आगे देखते हैं। अगला है प्रश्न संख्या 45, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर किए होंगे, सही आंसर क्या है? ऑप्शन बी, 10 नवंबर को। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस 2023 का विषय क्या था? विज्ञान में विश्वास का निर्माण, सतत विकास के लिए बुनियादी विज्ञान, जलवायु के लिए तैयार समुदायों का निर्माण, समाज के लिए और समाज के साथ विज्ञान। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए, शांति और विकास के लिए जो विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया गया? 10 नवंबर को। और इसका विषय क्या था आपका? तो विज्ञान में विश्वास का निर्माण, याद रखेंगे, विज्ञान में विश्वास का निर्माण। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 47, अपार हाल ही में चर्चा में रहा, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? स्वास्थ्य, शिक्षा, रक्षा या वित्त। ठीक है, सही आंसर इसका क्या बन जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा। देखिए स्व चालित या अस्थायी जो है शैक्षिक खाता रजिस्ट्री है अपार, और इसे जो है एक राष्ट्र एक छात्र आईडी भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, यानी एजुकेशन इकोसिस्टम रजिस्ट्री है ये। ठीक है, या इसको एडुलॉकर भी। तो ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जो है भारत सरकार, शिक्षा मंत्रालय और भारत सरकार जो है पूरे भारत में जो स्कूली छात्र हैं उनको जो है इसमें क्या यूनिक आईडी नंबर दिया जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे, यूनिक आईडी नंबर इनको प्राप्त इसमें होगा। तो अपार क्या है एक आपका स्व जो है चालित अस्थायी शैक्षिक खाता रजिस्ट्री है। अगला देखिए, व्हाइट कैन डे निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सफेद छड़ी दिवस, अंधापन है, डिक्लोसिया है, श्रवण बाधित है, लोकोमीटर हानि। सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, अंधापन। ठीक है, तो आप लोग उत्तर इसका सही किए होंगे। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या, प्रोजेक्ट उद्भव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? प्रोजेक्ट उद्भव भारतीय सेना, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, कृषि या व्यावसायिक प्रशिक्षण। प्रोजेक्ट उद्भव जो है आपका भारतीय सेना से रिलेटेड है। भारतीय सेना और United Service Institution of India का संयुक्त सहयोग है प्रोजेक्ट उद्भव। उद्देश्य क्या है आखिर इसका? देश में प्राचीन रणनीतिक कौशल का खोज करना और समकालीन सैन्य क्षेत्र में एकीकरण के माध्यम से स्वदेशी संभाषण को बढ़ावा देना। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, विमर्श 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार करना है। ये पुलिस के लिए 5G तकनीक का उपयोग करके एक राष्ट्रीय हैकथन है। पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो को गृह मंत्रालय के भीतर 5G एप्लीकेशन उपयोग मामले के उद्देश्य के लिए गृह मंत्रालय के लिए उत्कृष्टता केंद्र नामित किया गया है। निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा सही है? देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या बन जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी, दोनों स्टेटमेंट सही है। ये विमर्श 2023 के बारे में पूछा जा रहा है, ध्यान रखेंगे। विमर्श जो है आपका 2023, तो ये पुलिस के लिए जो है 5G प्रौद्योगिकी का उपयोग पे क्या है, राष्ट्रीय हैकथन का अनावरण है। और ये कहाँ किया गया इसका अनावरण? तो नई दिल्ली में किया गया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और दूसरा स्टेटमेंट भी सही था। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या इक्यावन, जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, जमरानी जो है बांध बहुउद्देशीय परियोजना अरुणाचल है, हिमाचल, कर्नाटक या उत्तराखंड। देखिए सही आंसर यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा? Option number D, Uttarakhand. अगला देखते हैं, हाल ही में भारत के चुनाव आयोग ने मतदाता जागरूकता और शिक्षा के लिए राष्ट्रीय आइकन की भूमिका निभाने के लिए निम्नलिखित में से किस अभिनेता के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ये अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन है, राजकुमार राव है, शाहरुख खान। यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number C, Rajkummar Rao. ठीक है, राजकुमार राव को जो है भारत के चुनाव आयोग के द्वारा मतदाता जागरूकता के लिए नेशनल आइकन के रूप में नई भूमिका जो है इन्हीं के द्वारा अब निभाया जाएगा। देखिए अभी जो है मुख्य चुनाव आयुक्त आपसे पूछा जाए तो कौन है? ठीक है, तीन मेंबर इसमें होते हैं, तो एक तो राजीव कुमार है, ठीक है, इसके अलावा जो है दो लोग और, अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल हैं।
अगला देखें, पोलिश रम कंपनी डिक्टाडोर ने हाल ही में घोषणा की है, उसने अपने मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पहले ह्यूमनाइड रोबोट की नियुक्ति की है और इसे इस प्रकार नाम दिया है, पॉलिश रम कंपनी डिक्टाडोर। जो अपना ह्यूमनाइड रोबोट बनाया है, इसका नाम पूछा जा रहा है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, मिक्का। आगे देखते हैं, आसियान भारत बाजरा महोत्सव 2023 निम्नलिखित में से किस देश में हो रहा है? Singapore, Vietnam, Indonesia, Myanmar. ठीक है, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? Option number C, Indonesia. ASEAN Bharat बाजरा महोत्सव कहाँ पे आपको? ये इंडोनेशिया में। 22 नवंबर से 26 नवंबर तक इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, उद्देश्य क्या है इसका आखिर? तो देश के मध्य जो है सहयोग को बढ़ावा देना, सांस्कृतिक और जो है विविधता जो भी है पाक विविधता का उल्लास मनाना। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या 55, निम्नलिखित में से कौन सा लॉस वेगस ग्रांड प्रिक्स 2023 का विजेता है? मैक्स वेरस्टेपेन, चार्ल्स जो है लेकर है, सर्जियो पेरेज, एस्टेवन ओकन। तो यहाँ पूछा गया लॉस वेगस ग्रांड प्रिक्स 2023 और इसका सही आंसर आप लोग कर लिए होंगे option number A, Max Verstappen. तिरपनवा जो है रेस में इनको जीत हासिल हुआ। फार्मूला वन के इतिहास में सर्वाधिक रेस जीतने वाले जो है सेबेस्टियन वेटेल की बराबरी ये कर लिए हैं मैक्स जो है वेरस्टेपेन, याद रखेंगे। अगला जो है क्वेश्चन, भारत सरकार ने उपभोक्ता मामले विभाग ने डार्क पैटर्न बस्टर हैकाथन 2023 लॉन्च करने के लिए निम्नलिखित में से किस संस्थान के साथ सहयोग किया? देखिए इसका सही आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बीएचयू। तो बीएचयू के साथ जो है उपभोक्ता मामले विभाग के द्वारा जो है ये डार्क पैटर्न बस्टर हैकाथन जो है लॉन्च किया गया है। अगला देखिए प्रश्न संख्या सत्तावन, प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड ने निम्नलिखित में से किस फॉर्म को उनके अभिनव प्रोजेक्ट अंतरिक्ष रक्षा और विमानन अनुप्रयोग के लिए सामरिक उन्नत जो है एसडीआर के लिए अपने समर्थन की घोषणा की? तो ये आपका Lekha wireless solution private limited Bengaluru. प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड ने मेमर्स जो है लेखा आपको wireless solution private limited Bengaluru को उनको जो है नवमेसी प्रोजेक्ट अंतरिक्ष रक्षा विमानन अनुप्रयोग इन सब के लिए जो है समर्थन देने की घोषणा की।
और इसमें देखेंगे तो ये जो प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड की बात किया जाए टीडीबी का, तो सत्रह दशमलव आपको नौ दो करोड़ रुपए में से चार दशमलव एक सात करोड़ रुपए का वित्तीय सहायता का भी मंजूरी यहाँ पे देने की बात की गई है। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या अंठावन, दुनिया का पहला थ्री डी मुद्रित हिंदू मंदिर डैश में बनाया गया, कर्नाटक, तेलंगाना, केरल या गुजरात। ठीक है, सही आंसर आप लोग किए होंगे ऑप्शन नंबर यहाँ पे भी तेलंगाना। ये दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड जो है हिंदू मंदिर है। एक आप लोग और आंसर बता सकते हैं कि थ्री डी जो है मुद्रित आपका पोस्ट ऑफिस कहाँ बनाया गया है। अगला देखें, हाल ही में निम्नलिखित में से किस कंपनी ने नेशनल जो है एफिशिएंट कुकिंग प्रोग्राम और energy efficient fan programme launch किया है? चलिए, तो इसका सही आंसर क्या बन जाएगा आपका option number A, energy efficiency services limited. इन्हीं के द्वारा नेशनल एफिशिएंट कुकिंग प्रोग्राम और energy efficient fan programme launch किया गया है। ठीक है, अगला देखते हैं, हाल ही में केंद्रीय बंदरगाह जहाज रानी और जलमार्ग मंत्री ने मुंबई में भारत में निम्नलिखित पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर की घरेलू नौकायन का शुभारंभ किया। कोस्टा सेरेना है, कनार्ड लाइन, शिवरेन या वाइकिंग। देखिए आप लोग आंसर किए होंगे, सही आंसर क्या होगा? Option number A, Costa Serena. तो केंद्रीय बंदरगाह जहाजरानी और जलमार्ग मंत्री के द्वारा मुंबई में भारत का यह पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर है। भारत का पहला नाम क्या है? कोस्टा सेरेना। इस जो है घरेलू नौकायन में शुभारंभ इसका किया गया। अगला देखते हैं, फिंड फेस्टिवल 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। फिंड फेस्टिवल 2023 एक विद्यालय की एक पहल है जिसका उद्देश्य के ट्वेल्व शिक्षा में बदलाव लाना है। इस कार्यक्रम में नवाचार, रचनात्मक और डिजाइन सोच पे ध्यान केंद्रित करते हुए के ट्वेल्व शिक्षा का एक नया मॉडल, एक नया पेश किया गया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए ये फिंड जो है आपका फेस्टिवल 2023 की बात करें तो एक विद्यालय पहल है और इसका उद्देश्य के ट्वेल्व शिक्षा में बदलाव लाना है, ये भी सही है। नवाचार, रचनात्मक की बात की जाए, डिजाइन ध्यान केंद्रित करके के ट्वेल्व जो है शिक्षा में एक नया मॉडल का एक, एक नया जो है पेश किया गया है, तो बिल्कुल ही सही है दोनों। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा।
अगला देखते हैं प्रश्न संख्या बासठ। हाल ही में एक नई ऊर्जा कुशल कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर तकनीक विकसित की गई, जो पानी की उपस्थिति में परिवेश को तापमान के तहत इलेक्ट्रो उत्प्रेरक स्थितियों के तहत कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तित करेगा, जिसे इस्पात क्षेत्र में आवेदन की संभावना के साथ विकसित किया गया है। टीम ने जो कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन मोनोऑक्साइड का रूपांतरण तकनीक के लिए पेटेंट प्रदान किया है। ये टीम निम्नलिखित में से किस संस्थान से संबंधित है? ठीक है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका C, national centre for excellence in carbon capture and utilisation और आईआईटी बॉम्बे। तीनों के द्वारा जो है ये CO2 से आपको CO का रूपांतरण टेक्निक का जो है पेटेंट प्रदान किया गया है। अगला देखें, द्वितीय विश्व स्थानीय उत्पादक मंच निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया था? तो ये कहाँ पे? हेग जो है नीदरलैंड में। दूसरे बार विश्व स्थानीय जो है उत्पाद फोरम जो है कहाँ पे? हेग नीदरलैंड में। इसका आयोजन जो है 6 से 8 नवंबर 2023 को किया गया था। विश्व स्थानीय उत्पादन मंच के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। विश्व स्थानीय उत्पादन मंच संयुक्त राष्ट्र की पहल पे बनाया गया एक मंच है। इसका उद्देश्य गुणवत्तापूर्ण खाद्य उत्पादों तक पहुंच को बढ़ावा देना है। पूछा गया इसमें कौन सा सही है बताइए विश्व स्थानीय उत्पादन मंच के बारे में। देखिए पहले ही दिया है कि उत्पादन सूचकांक संयुक्त राष्ट्र यूएन की पहल पर बनाया गया मंच है, तो ये तो गलत हो जाएगा। ठीक है, ये जो है डब्ल्यू एच ओ के पहल पर गठित किया गया है, पहला तो आपको गलत हो गया। ऐसे में ऑप्शन ए आपका गलत हो गया, ठीक है, और ऑप्शन सी भी। दूसरा, इसका उद्देश्य गुणवत्तापूर्ण खाद्य उत्पादों के पहुंच को बढ़ावा देना है, तो ये भी जो है स्टेटमेंट आपका सही नहीं है, और ऐसे में यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, इनमें से कोई भी नहीं। ये स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य जो है प्रौद्योगिकियों के पहुंच को बढ़ावा देने की बात की गई है, ना कि गुणवत्तापूर्वक खाद्य उत्पादों का, तो ऐसे में ये भी गलत हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या पैंसठ। विजय हजारे ट्रॉफी हाल ही में चर्चा में थी, ये निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? विजय हजारे ट्रॉफी, तो ये आसान सा प्रश्न है और सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? क्रिकेट। ठीक है, तो ये भारत का लोकल टूर्नामेंट क्रिकेट को लेकर होता है जो बीसीसीआई के द्वारा आयोजित किया जाता है। ठीक है, आपसे अब पूछा जा सकता है कि विजय हजारे ट्रॉफी जो है कौन टीम के द्वारा जीता गया, आप लोग आंसर करेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं। एनटीपीसी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक company NTPC renewable energy limited ने दयापार में अपनी पहली परियोजना 50 मेगावाट की पवन परियोजना की वाणिज्यिक संचालन की घोषणा की है। ये किस राज्य में है? ये अच्छा प्रश्न है, आंसर करें।
ये कहाँ पे आपको? गुजरात में, ठीक है। एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड के द्वारा जो है ये गुजरात के कच्छ का दयापार में, ठीक है। तो कच्छ का दयापार जगह है और यहीं पे जो है 50 मेगावाट का बिजली उत्पादन किया जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या सड़सठ। एनटीपीसी जो है आरईएल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। एनटीपीसी के आरईएल क्षमता वृद्धि में तेजी लाने के लिए एनटीपीसी आरईएल को 2020 में एनटीपीसी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी के रूप में शामिल किया गया था। दयापार विंड जो है एनटीपीसी आरईएल की पहली परियोजना है और ये नए भारतीय विद्युत ग्रिड कोड और सामान्य नेटवर्क एक्सेस व्यवस्था के तहत वाणिज्यिक घोषित होने वाली भारत की पहली क्षमता है। तो यहाँ पे एनटीपीसी जो है आरआईएल और एनटीपीसी को पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी के रूप में शामिल किया गया था। कब? सात अक्टूबर 2020 को। तो ये स्टेटमेंट तो आपका पहला सही है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट है दयापार विंड एनटीपीसी आरआईएल की पहली परियोजना है और ये नए जो है भारतीय विद्युत ग्रिड और समान नेटवर्क एक्सेस व्यवस्था के तहत वाणिज्यिक घोषित करने का भारत की पहली क्षमता है। तो ये भी स्टेटमेंट आपको क्या है, सही है, दोनों सही है, तो ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा। अगला देखें, हाल ही में मिल इंड खबरों में रहा, ये निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मिल इंड, ठीक है, आंसर करें। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर सी, विश्व खाद्य आपका भारत। बात किसका किया जा रहा है यहाँ पे? मिल लिंड का। तो इसका सही उत्तर यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे देखते हैं, वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के बारे में पूछा गया है। वर्ल्ड फूड इंडिया का पहला संस्करण 2022 में लॉन्च किया गया था। 2023 की थीम खाद्य अर्थव्यवस्था में परिवर्तन है। वर्ल्ड फूड इंडिया, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? देखिए बात करें वर्ल्ड फूड इंडिया की, यानी खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की, तो ये जो है 2017 में जो है इसका पहला संस्करण आया था, तो ये इसमें गलत हो गया पहला, ये 2000 आपका 17 में आया था, ठीक है। दूसरा है 2023 का थीम जो है खाद्य अर्थव्यवस्था में परिवर्तन है, तो इसका थीम 2000 जो है 23 का क्या रहा था आपका?
तो समृद्धि के लिए प्रसंस्करण, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, दोनों गलत हो गया, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। कंबाला एक वार्षिक भैंस दौड़ उत्सव है, कंबाला, जो भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य की परंपरा है? केरल, कर्नाटक, असम या नागालैंड। तो ये जो है भैंस दौड़ होता है और ये कहाँ का है आपका, कर्नाटक का। हेल वन आई ओ एस जो है स्पेक्ट्रोमीटर हाल ही में चर्चा में था, निम्नलिखित में से किस मशीन का हिस्सा है? तो ये जो है आदित्य एल वन का हिस्सा है और आदित्य एल वन के बारे में आप सभी को पता ही होगा, ठीक है। आदित्य एल वन जो है ये मिशन ये सूर्य का अध्ययन के लिए है और ये एल वन में पहुंच के और वहाँ पे जो है सूर्य के बारे में आपको अध्ययन करेगा। आगे देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की छठी सभा नई दिल्ली में भारत मंडपम में आयोजित की गई। आईएसए के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में विचार कीजिए। देखिए तो अंतर्राष्ट्रीय जो सौर गठबंधन है ISA, ISA international solar alliance, इसी के बारे में पूछा गया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है आपका 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया था। इसे भारत और जर्मनी के द्वारा प्रारंभ किया गया। बहुत ही अच्छा प्रश्न, आंसर करें। देखिए बात सही है कि इसको जो है 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन में सम्मेलन में ही इसको प्रस्तुत किया गया था, लेकिन भारत और जर्मनी नहीं, भारत और फ्रांस में इसके को मिलकर इसको प्रारंभ किए थे, तो ये गलत हो गया और ऐसे में ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, केवल एक हो जाएगा। ठीक है, 30 नवंबर 2015 को जो है पेरिस में जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन था उसी में इसका बात रखा गया था और भारतीय प्रधानमंत्री थे नरेंद्र मोदी और फ्रांसीसी राष्ट्रपति थे फ्रांसवा ओलांद, इन्हीं के द्वारा ये प्रस्तुत किया गया था। अभी तो देखेंगे तो आईएसए में जो है लगभग 120 देश इसमें शामिल हो चुके हैं। अगला देखते हैं, आईएसए का मुख्यालय कहाँ है, आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। हाल ही में भारतीय गुणवत्ता परिषद ने नई दिल्ली में सतत व्यापार और मानक पे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की। भारतीय गुणवत्ता परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब देखिए कुछ जो है इसमें प्रश्न बहुत अच्छे अच्छे लेवल के रखे गए हैं, तो ये भी आपको आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय सॉरी भारतीय गुणवत्ता परिषद की बात की गई है और इसके बारे में पहला स्टेटमेंट देखें, क्यूसीआई यानी भारतीय गुणवत्ता परिषद की स्थापना भारत सरकार और भारतीय उद्योग के द्वारा संयुक्त रूप में की गई थी। क्यूसीआई के संदर्भ में नियुक्ति उद्योग जगत की सरकार को की गई सिफारिशों प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। ये क्यूसीआई के अध्यक्ष की नियुक्ति उद्योग जगत की सरकार को की गई सिफारिशों पे प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। बताना है कौन सा इसमें सही है। भारतीय गुणवत्ता परिषद के बारे में पूछा गया, अच्छा प्रश्न है।
देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही सही है। भारतीय गुणवत्ता परिषद की बात करें, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग और आंतरिक जो है व्यापार संवर्धन विभाग का एक क्या है, एक स्वायत्त संगठन है और नई दिल्ली में सतत विकास और मानक पे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का मेजबानी करता है। ठीक है, ये यहाँ पे अंत आपको आईसीटीएस, आईसीटीएस जो है एक दो दिवसीय कार्यक्रम है, ये भी बात ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, हाल ही में किस हिंदी सामान्य मनोरंजन चैनल ने अपने नए फिक्शन शो डोरी के लंच के माध्यम से बालिका परित्याग के मुद्दे संबंधित संबोधित करने के लिए महिला और बाल विकास मंत्रालय बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पहल के साथ अपने सहयोग की घोषणा की? सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? कलर्स। तो यहाँ पे जो है हिंदी सामान्य मनोरंजन चैनल की बात की गई है, ये कलर्स ही है जो आपको फिक्शन शो डोरी को लॉन्च करने के माध्यम से बालिका परित्याग के मुद्दे को संबोधित करेगा और इसमें महिला और बाल विकास मंत्रालय की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पहल में अपना सहयोग देने का घोषणा किया है। अगला देखिए प्रश्न संख्या पचहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? यहाँ पे खारे पानी का मगरमच्छ है, ओलिव रिडले कछुआ, गांगे डॉल्फिन या घड़ियाल। ये तो आप लोग आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Ganga dolphin. ये भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। अगला देखिए, जीका वायरस के संदर्भ में बताना है, ये संक्रमित एडीज प्रजाति के मच्छर के काटने से मनुष्य में फैलता है। इसे पहली बार उन्नीस सौ सैंतालीस में केनिया में रीसस बंदर से पृथक किया गया था। बताना है इसमें कौन सा सही है। जीका वायरस के बारे में पूछा जा रहा है। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option number A. देखिए जीका वायरस जो है आपका, ये एडीज प्रजाति के मच्छर के काटने से मनुष्य में फैलता है, ये बात आपका बिल्कुल ही सही है। जीका वायरस का पहली बार जो है चर्चा कब आया था? उन्नीस सौ सैंतालीस में। रीसस जो है बंदर से पृथक किया गया था, तो पहली बार ये देखने को मिला था। केनिया में यहाँ पे दिया है, तो ऐसे में स्टेटमेंट ये सही नहीं बनता। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न संख्या 77, देखिए यहाँ क्या पूछा गया है। हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे जो है नियुक्त किया गया है?
ये आप लोग सही किए होंगे option, option number B Hiralal Samariya. ठीक है, इनको जो है मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 78, केंद्रीय सूचना आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। आयोग का अधिकार क्षेत्र सभी केंद्रीय सार्वजनिक प्राधिकरण तक फैला हुआ है। मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त जैसे भी मामला हो अपने कार्यालय में प्रवेश करने की तारीख से 3 वर्ष की अवधि के लिए पद धारण करेंगे। बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। तो केंद्रीय सूचना आयोग के बारे में प्रश्न पूछा गया आपको, सही ऑप्शन यहाँ पे क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही स्टेटमेंट आपको सही है। आयोग का अधिकार क्षेत्र सभी केंद्रीय सार्वजनिक प्राधिकरण तक फैला है और मुख्य सूचना आयुक्त हो गया या सूचना आयुक्त हो गया, जैसा भी मामला हो कार्यालय में प्रवेश करने की तारीख से 3 वर्ष की अवधि के लिए पद धारण करेंगे। तो ये भी बात क्या है, सही है। और सूचना का अधिकार अधिनियम जो है 2005 के तहत आपको 12/10/2005 को केंद्रीय सूचना आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, तो याद रखेंगे इसका गठन कब किया गया था आपका, तो 12/10/2005 को, यानी 12 अक्टूबर जो है आपको 2005 को इसका गठन किया गया था। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक बीमारी है? पीत ज्वर, इबोला, हेपेटाइटिस, खसरा, रुबेला। संक्रामक बीमारी पूछा गया है, आंसर करें। देखिए यहाँ पे जो है पीत ज्वर हो गया, इबोला हो गया, हेपेटाइटिस, खसरा, ये सारा ही संक्रामक की बीमारी है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। पोलियो वगैरह भी हो गया, जीका वायरस हो गया आपका, इस सारा जो है संक्रामक बीमारी है। अगला प्रश्न है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के 146 वर्षों में टाइम आउट का पहला उदाहरण देखा गया और किस खिलाड़ी को टाइम आउट दिया गया? एंजेला मैथ्यूज, दासुना सनाका, सदीरा समरविक्रमा या चरित असलंका। टाइम आउट जो नियम है इसका शिकार कौन हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा एंजेला मैथ्यूज। अब देखिए, अब टाइम आउट के बारे में आपको पता ही होगा कि जैसे ही कोई बल्लेबाज मान लीजिए आउट होता है, ठीक है, तो दूसरा बल्लेबाज जो है पिच पे पहुंचने का एक क्या होता है, समय निर्धारण होता है। ठीक है, तो 2 मिनट के अंदर अगर वो नहीं पहुंचता है तो उसे टाइम आउट घोषित कर दिया जाता है और ऐसा देखने को मिला। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक जो है नदी है? दिबांग, लोहित, कामेंग।
अब ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी की तो लिस्ट लंबी है, इसमें ऑप्शन में देखें तो यहाँ पे दिबांग ही हो जाएगा, लोहित और कामेंग, यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी बन जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या बयासी, निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए, बराक, लोहित, सुबनसिरी, उपरोक्त में से कौन सा प्रवाह अरुणाचल प्रदेश से होकर गुजरता है? तो ये अरुणाचल प्रदेश से पूछा गया तो लोहित और सुबनसिरी, ऑप्शन नंबर आपका बी बन जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 83, विश्व शतरंज चैंपियनशिप का 2024 का आयोजन कहाँ आयोजित होने वाला है? विश्व शतरंज चैंपियनशिप तो ये कहाँ पे? टोरंटो जो है कनाडा में। 3 से 25 अप्रैल का निर्धारित किया गया है कि विश्व शतरंज जो है चैंपियनशिप आपको टोरंटो में इसका आयोजन किया जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या चौरासी, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पे है आपका? स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड लाजेन में इसका मुख्यालय है। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि से अपना अनुसमर्थन रद्द किया है? ये कौन है आपका? रूस, याद रखेंगे। तो जो व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि है इससे अपना अनुसमर्थन ही रद्द कर दिया है, कौन? रूस। भारत के बारे में अगर पूछा जाए तो इस संधि पे भारत अभी तक हस्ताक्षर ही नहीं किया है, ठीक है। अगला देखिए, वैश्विक क्षय रोग रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? यूनिसेफ के द्वारा, विश्व स्वास्थ्य संगठन है, वैश्विक स्वास्थ्य नेटवर्क है, जीर्ण रोगों के लिए एक जो है वैश्विक गठबंधन। तो ये क्षय रोग रिपोर्ट जो है किसके द्वारा जारी किया जाता है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, ठीक है। याद रखेंगे कि वैश्विक क्षय रोग रिपोर्ट जो है किसके द्वारा? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। और 2022 में जो है दुनिया में सत्तासी परसेंट टीबी के मामले 30 उच्च जो है टीबी रोगियों में से एक था। यानी अगर देखेंगे तो वैश्विक संक्रमण का दो तिहाई आठ देशों में है और इसमें सबसे ज़्यादा अगर देखेंगे रिपोर्ट क्या बताता है आपको, सत्ताईस प्रतिशत भारत यानी एक नंबर पे, इसके बाद इंडोनेशिया, चीन, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या सतासी, वायु गुणवत्ता सूचकांक हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया, इसकी गणना कई वायु प्रदूषक माप के आधार पर की जाती है। इसमें किसका शामिल जो है कौन कौन शामिल किया गया वायु गुणवत्ता सूचकांक में?
देखिए यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, मोनोऑक्साइड है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, मीथेन है। तो जो वायु गुणवत्ता सूचकांक जारी किया जाता है, इसमें वायु प्रदूषण के माप के आधार पर किसको किसको शामिल किया जाता है पूछा गया है। और सही आंसर आपका यहाँ पे क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी। देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया और सल्फर डाइऑक्साइड, इन सबको शामिल किया जाता है। पूसा जो है चौवालीस और पूसा जो है टू जीरो नाइन जीरो हाल ही में चर्चा में रहा। ये किसका प्रजाति है? तो ये किसका है? चावल का प्रजाति है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा देश 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष होगा? अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष जो है कौन होगा, ये पूछा गया है। सही आंसर यहाँ पे क्या बन जाएगा? Option number D, Bharat. इसका मुख्यालय जो कहाँ पे आपको, तो लंदन में है। खाद्य और कृषि संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। ये संयुक्त राष्ट्र का एक विशेष संस्था है, भारत इसका सदस्य देश है, कौन सा इसमें सही होगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एक और दो दोनों। ठीक, अगला देखते हैं। भारत में चीता पुनरुत्पादन परियोजना की औपचारिक रूप से 17 सितंबर 2022 को शुरू की गई। इसमें दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीतों का हस्तांतरण शामिल है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, देखिए उन्नीस सौ बावन में देश में विलुप्त घोषित कर दिया गया था चीतों की बात की जाए तो। अब पुनर् जो है इसका यहाँ पे स्थापना की बात की जा रही है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए पूछा गया था कि कूनो कहाँ पे है, तो ये तो मध्य प्रदेश में है। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से जो है मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीता का हस्तांतरण किया गया। अगला देखिए प्रश्न संख्या बानवे, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के संदर्भ में बताना है। ये विश्व ऊर्जा आउटलुक जारी करता है। यह पेरिस स्थित स्वायत्त अंतर सरकारी संगठन है। बताना है कौन सा सही है। देखिए सही आंसर आपका क्या बनेगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी दोनों ही सही है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की बात कही गई है तो एक स्वायत्त अंतरसारी अंतर सरकारी ही संगठन है आपका। इसका स्थापना जो है कहाँ किया गया है, तो पेरिस में। कब किया गया था ये भी बात थोड़ा याद रखेंगे, 1974 में फ्रांस में किया गया था। और ये विश्व ऊर्जा आउटलुक जो है जारी करता है। अगला है समन्वित गश्ती कॉर्पोरेट का पांचवा जो है संस्करण उत्तरी बंगाल की खाड़ी में हुआ है। भारत और किसके नौसैनिक अभ्यास है? भारत और किन देश के बीच नौसेना का अभ्यास है पूछा गया। आसान से प्रश्न है, आंसर करें।
कॉर्पोरेट है, सही आंसर क्या हो जाएगा? भारत और बांग्लादेश। ये भारत और बांग्लादेश के बीच में आपका द्विपक्षीय अभ्यास है कॉर्पोरेट। अगला देखते हैं, ये देखेंगे तो कॉर्पोरेट जो है पांचवा संस्करण उत्तरी बंगाल की खाड़ी में किया गया, ये बात ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, ठीक है। इसका चौथा संस्करण जो है ये आपको बोंगो सागर 23, ठीक है, बोंगो सागर भारत और बांग्लादेश के बीच ही किया जाता है, ठीक है। द्विपक्षीय अभ्यास होता है, नौसेना का होता है, ध्यान रखेंगे। अगला है निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। भारत के विभाजन के समय आचार्य जे बी कृपलानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उन्होंने भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ के तुरंत बाद उन्नीस सौ तिरसठ में लोकसभा में पहला अविश्वास प्रस्ताव भी पेश किया था। इसमें कौन सा कथन सही है पूछा गया है। केवल एक, दो, एक और दो दोनों, या इनमें से कोई नहीं। देखिए भारत के विभाजन के समय पूछा गया है, तो विभाजन के समय जो है कांग्रेस के अध्यक्ष यही रहे थे, तो ये तो बात सही है। भारत चीन युद्ध के तुरंत बाद उन्नीस सौ तिरसठ में लोकसभा में पहला अविश्वास प्रस्ताव भी इनके द्वारा जो है पेश किया गया था, ठीक। जेबी कृपलानी की बात करेंगे तो हैदराबाद में इनका ग्यारह नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को जो हैदराबाद सिंध में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आपका क्या बन जाएगा, दोनों सही है तो सी। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस 2023 निम्नलिखित में से किस तारीख को आयोजित किया गया था? राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस, ये क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, दस नवंबर, ठीक है। प्रत्येक वर्ष जो है आपको धन्वंतरी, धन्वंतरी जयंती के दिन जो है आयुष मंत्रालय के द्वारा विश्व आयुर्वेद जो है दिवस मनाया जाता है, ठीक है। दस अक्टूबर 2023 को जो है ये आयुष मंत्री हैं सर्बानंद जो है सोनोवाल, इन्हीं के द्वारा जो है राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस का उद्घाटन किया गया, ठीक है। तो ये जो है दस नवंबर नहीं दस अक्टूबर बनेगा, इसको दस अक्टूबर कर लेंगे, राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
चलिए इसको जो है 10 अक्टूबर या 10 नवंबर, इसमें कंफर्मेशन नहीं है तो इसको अगले में हम क्लियर करेंगे। ये तो शायद 8 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, चलिए इसको जो है हम अगले ये 95 को क्लियर करेंगे। ठीक है, बाकी आप लोग कमेंट करके बताएंगे। हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस भारतीय शहर को संगीत शहर घोषित किया गया? ये आसान सा प्रश्न है, संगीत शहर, तो ये किसको? ग्वालियर को। ठीक है, संस्कृति और रचनात्मक के प्रति मजबूत प्रतिबद्धता के लिए यूनेस्को द्वारा जो है संगीत शहर घोषित किया गया था। अरे पहला प्रश्न हम लोग देखे भी थे और उसमें यही आपको ऑप्शन भी डाला था, बस वहाँ पे गलत जो है ऑप्शन डाला था। तो ग्वालियर को जो है यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में भी शामिल किया गया, ये बात हम लोग देखे थे। और संगीत की दुनिया से देखेंगे तो ग्वालियर घराना से जो है अकबर के नवरत्न में एक व्यक्ति शामिल था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 97। हाल ही में भारत संयुक्त राज्य रक्षा त्वरण पारिस्थितिक तंत्र जो है इंडस एक्स की पहली जो है निवेशक बैठक का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पे किया गया? तो ये कहाँ पे? नई दिल्ली में। ठीक है, इंडस एक्स। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 98, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस का आयोजन निम्नलिखित में से किस दिन को किया गया? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, तो देखिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस आपको कब मनाया जाता है? 11 नवंबर को, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, ठीक है, उन्हीं की जयंती पे 11 नवंबर को आपको मनाया जाता है। ये 2008 से जो है मनाना शुरू हुआ है। और वैश्विक स्तर पर अगर पूछा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 24 जनवरी को। ये वैश्विक स्तर पर पूछा जाए तो ये आंसर करेंगे। बाकी जो है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को। निम्नलिखित में से किसे association of mutual funds in India के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे वेंकट नागेश्वर चलसानी। राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस। तो यहाँ पे सही आंसर आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर सी 9 नवंबर को राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस याद रखेंगे।
ठीक है, चलिए इस तरह से आपका जो है ये सौ प्रश्न जो है फिनिश हुआ और ये नवंबर महीने का करेंट अफेयर का एक कलेक्शन था। बाकी हम देखेंगे कि जो भी बेहतर से बेहतर कंटेंट हो आपको लेके आएंगे तो आपके सामने उपस्थित होगा वो। तो ये नवंबर महीने का हुआ, ठीक है। अभी दिसंबर महीने का हम लोग करेंगे जल्द ही। इसके बाद नेक्स्ट जो है अक्टूबर महीने का देखेंगे, फिर सितंबर, ऐसे जो है एक वीडियो में एक महीने का जो है कवर करेंगे। और बाकी आपका टेस्ट सीरीज जो है जैसा चल रहा है उसे चलते रहेगा। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा हम कोशिश करेंगे मॉर्निंग में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी टेस्ट सीरीज भी आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है, वो शाम में प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए, तो इसके अलावा आपका कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। ये 95 जो प्रश्न था इसको हम फिर से देखेंगे और इसके बाद जो है इस पर अगला जो है जो करेंट अफेयर का चर्चा करेंगे उसमें इस पर डिस्कशन हो जाएगा। चलिए, तो कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप लोग कमेंट करेंगे। जहाँ तक पीडीएफ वगैरह की बात है तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे, आपको सारा पीडीएफ वहीं प्रोवाइड किया जाता है, पीडीएफ आपको वहाँ दे दिया जाएगा। चलिए, तो इस लेक्चर को आप लोग अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पास ये कंटेंट जो है बेहतर कंटेंट पहुँच जाए। देखिए, मेरे पास कोई अपना एक ऑनलाइन कोई डिजिटल टीम नहीं है कि जो है स्प्रेड करे लेक्चर को, तो बस आप ही जो लोग जुड़े हैं आप एक माध्यम बन सकते हैं, ठीक है। इतना आप तो कर ही सकते हैं, दो तीन चार पाँच लोग को आप जो है स्प्रेड कर सकते हैं, ठीक है। और ये लेक्चर जो है सभी के लिए है, इसमें आप कुछ क्वेश्चन जो है अच्छे लेवल के भी दिए हुए थे, ठीक है। अच्छे लेवल कहने का मतलब ये है कि थोड़ा सा जो है आउट ऑफ बॉक्स जो जनरली आप नहीं देखते हैं, लेकिन आजकल जो है प्रश्न में जो है सारी चीज़ पूछा जाता है, तो सारा का समावेशन करके फिर आपको आगे बढ़ना होगा, फिर आप बेहतर तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, तो आप अपना फीडबैक कमेंट लिखेंगे, ठीक है। और अगर कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको लगता है कि नहीं इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो वो भी टॉपिक आप मेंशन कर सकते हैं। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।